नमस्कार दोस्तों, कथा मंथन में आपका स्वागत है। कथा मंथन में आज की कहानी है नैराश्य लीला, लेखक मुंशी प्रेमचंद। पंडित हृदयनाथ अयोध्या के एक सम्मानित पुरुष थे। धनवान तो नहीं, लेकिन खाने पीने से खुश थे। कई मकान थे, उन्हीं को किराए पर गुजर हो जाती थी। किराए बढ़ गए तो उन्होंने अपने लिए एक सवारी भी रख ली। बहुत विचारशील आदमी थे, अच्छी शिक्षा पाई थी और संसार का भी तजुर्बा था, पर क्रियात्मक शक्ति से वंचित थे, सब कुछ ना जानते थे। समाज उनकी आंखों में एक भयंकर भूत था जिससे सदैव डरते रहना चाहिए। उसे जरा भी रुष्ट किया तो फिर जान की खैर नहीं। उनकी स्त्री जागेश्वरी उनका प्रतिबिंब थी। पति के विचार और उसके विचार, पति की इच्छा उसकी इच्छा, दोनों प्राणियों में कभी मतभेद ना था। जागेश्वरी शिव उपासक थी तो हृदयनाथ वैष्णव, पर दान और व्रत में दोनों को समान श्रद्धा थी। दोनों धर्मनिष्ठ थे और उससे कहीं अधिक जितना सामान्यतः शिक्षित लोग हुआ करते हैं। इसका कदाचित यह कारण था कि एक कन्या के सिवा उनके कोई संतान न थी। उसका विवाह तेरहवें वर्ष में ही हो गया और माता पिता अब यही लालसा में रहते थे कि भगवान इसे पुत्रवती करे ताकि हम सब अपना नवासे के नाम लेकर निश्चिंत हो जाए। परंतु विधाता को कुछ और ही मंजूर था। कैलाश कुमारी का भी गौना भी ना हुआ था और वह यह भी नहीं जानने पाई थी कि विवाह का मतलब क्या होता है कि उसका सुहाग उठ गया। वैधव्य ने उसके जीवन की अभिलाषाओं का दीपक बुझा दिया। माता और पिता विलाप कर रहे थे, घर में कोहराम मचा हुआ था, पर कैलाश कुमारी भौचक्की हो होकर सबके मुंह की ओर ताकती थी। उसके समझ में न आता था कि ये सब रोते क्यों हैं। माँ बाप की इकलौती बेटी थी। माँ बाप के अतिरिक्त वह किसी तीसरे व्यक्ति को अपने लिए आवश्यक ना समझती थी। उसकी सुख कल्पनाओं में अभी पति का प्रवेश ना हुआ था। वह तो यह समझती थी कि स्त्रियां पति के मरने पर इसलिए रोती हैं कि वह उनका और उनके बच्चों का पालन करते हैं। पर मेरे घर में इस बात की कमी नहीं है, तो मुझे इस बात की क्या चिंता कि खाएंगे क्या, पहनेंगे क्या। मुझे तो जिस चीज़ की ज़रूरत होगी बाबूजी तुरंत ला देंगे, तो फिर क्यों रोऊं। वह अपनी माँ को रोते देखती तो रोती, पति के शोक से नहीं, मातृ प्रेम से। और कभी यह सोचती कि शायद यह लोग इसलिए रोते हैं कि कहीं मैं कोई चीज़ मांग ना बैठूं जिसे वह दे ना सके, तो मैं ऐसी चीज़ मांगूंगी क्यों, अब मैं नहीं मांगूंगी। इधर माता का यह हाल था कि बेटी की सूरत देखते ही आंखों से आंसू की झड़ी लग जाती। और बाप की दशा भी कुछ ऐसी थी, घर में आना जाना उन्होंने छोड़ दिया। सिर पर हाथ धरे कमरे में उदास बैठे रहते। उससे विशेष दुख इस बात था कि सहेलियां भी अब उसके साथ खेलने ना आती थीं। उसने उनके घर जाने की माता से आज्ञा मांगी तो वह फूट फूट कर रोने लगी। माता पिता की यह दशा देखी तो उसने भी कहीं जाना छोड़ दिया।
उसकी एकांत प्रियता को माँ बाप ने कुछ और ही अर्थ समझा। लड़की शोक से मारे घुली जाती है, इस वज्रघात से उनके हृदय टुकड़े टुकड़े हो जाते थे। एक दिन हृदयनाथ ने जागेश्वरी से कहा, जी चाहता है घर छोड़कर कहीं भाग जाऊँ, इसका कष्ट अब देखा नहीं जाता। जागेश्वरी ने बोला, मेरी तो भगवान से यही प्रार्थना है कि मुझे इस संसार से उठा ले। किस भांति इसका मन बहलाएं, इसके शो इस जिससे शोकमय विचार आना ही आने पाए। मेरी तो बुद्धि कुछ काम नहीं करती। हम लोग यूं ही अगर मातम करते रहेंगे तो लड़की की जान पर बन जाएगी। तुम कभी कभी एक काम किया करो, उसे सैर पर ले जाया करो या कभी थिएटर दिखा लाया करो, जिससे उसका दिल बहलता रहे। मैं तो उसे देखते ही रो पड़ती हूँ, लेकिन अब जब्त करूँगी। हृदयनाथ ने कहा, मैं भी उसके दिल बहलाने के लिए अच्छी चीज़ें लाया करूँगा। कल एक सैर भी लाऊंगा और अच्छे अच्छे दृश्य जमा करूँगा। ग्रामोफोन तो आज ही मंगवाई देता हूँ, बस हर वक्त किसी न किसी काम में उसे लगाए रहना चाहिए। उस दिन से जागेश्वरी ने कैलाश कुमारी के लिए विनोद और प्रमोद के सामान जमा करने शुरू कर दिए। कैलासी माँ के पास आती तो उसकी आंखों में आंसू की बूंदें न देखती, होठों पर हंसी की आभा दिखाई देती। वह मुस्कुराकर कहती, बेटी आज थिएटर में बहुत अच्छा तमाशा होने वाला है, चलो देख आएं। अभी कभी गंगा स्नान को ठहरती, वह माँ बेटी किश्ती पर बैठकर नदी में जल विहार करती तो कभी दोनों संध्या समय पार्क की ओर चली जाती। धीरे धीरे सहेलियां भी आने लगी। कभी सबकी सब बैठकर ताश खेलती, कभी गाती। पंडित हृदयनाथ ने भी विनोद की सामग्रियां जुटाई। कैलासी को देखते ही मग्न होकर बोलते, बेटी आओ आज तुम्हें कश्मीर दिखाऊं। या कभी कहते, आज स्विट्जरलैंड की अनुपम झांकी और झरनों की छटा देखें। कभी ग्रामोफोन बजाकर उसे सुनाते। कैलासी इन सर सपाटों का खूब आनंद उठाती। इतने सुख उसके जिन दे, उसकी ज़िंदगी में कभी ना आए थे। इसी भांति दो वर्ष बीत गए। कैलासी सैर तमाशे की इतनी आदी हो गई कि एक दिन भी थिएटर ना जाती तो बेकल सी होने लगती। मनोरंजन नवीनता का दास है और समानता का शत्रु। थिएटरों के बाद सिनेमा की सड़क सवार हुई। ग्रामोफोन के नए नए रिकॉर्ड आने लगे। संगीत का चस्का पड़ गया। बिरादरी में कहीं उत्सव होता तो माँ बेटी अवश्य जाती। इसी नशे में डूबी रहती। चलती तो कुछ गुनगुनाती हुई, बातें करती तो खाली थिएटर और सिनेमा की। मानो किसी बात की उसे कोई चिंता ही नहीं हो। जीवन में किसी से और किसी से कुछ लेना देना ही नहीं हो। और बोलती, यहाँ किसी को इसका रसी नहीं है, जिन्हें भगवान ने सामर्थ्य भी दिया है वह भी सरे शाम से मुंह ढककर पड़ रहते हैं। सहेलियों को कैलासी की यह गर्वपूर्ण बातें बहुत अच्छी लगती। सिनेमा के बाद बातें सुनने में उन्हें बड़ा अच्छा लगता था। पड़ोसियों में इन सैर सपाटों की अब चर्चा होने लगी। लोग समिति किसी की रियायत नहीं करती। विधवा के लिए पूजा पाठ है, तीर्थ व्रत है, मोटा खाना है, पहनना है, उसे विनोद और विलास राग रंग की क्या जरूरत। विधाता ने जब उसके सुख के द्वार बंद कर दिए हैं तो लड़की प्यारी ही सही, लेकिन शर्म हया भी तो कोई चीज़ है। अगर माँ बाप उसको सिर चढ़ाए हैं तो उसका क्या दोष है।
ये सब बातें नित्य ही पड़ोसियों में होने लगती। कुछ दिनों तक तो आपस में खिचड़ी पकती रही। अंत में कई महिलाएं एक साथ जोगेश्वरी के घर में गईं। जोगेश्वरी ने उनका बड़ा आदर सत्कार किया। कुछ देर तक इधर उधर की बातें करने के बाद एक महिला बोली कि बहन तुम ही मजे में हो, हंसी खुशी दिन काट देती हो, हमें तो दिन पहाड़ हो जाता है, ना कोई काम ना धंधा, यहाँ तक कि कहाँ कहाँ बातें करें। दूसरी देवी ने मटकाते हुए कहा, अरे यह तो बंदे की बात है, सभी के दिन हंसी खुशी से कटे तो रोए कौन, यहाँ तो सुबह से शाम तक चक्की चूल्हे से छुट्टी ही नहीं मिलती। इस पर एक वृद्धा ने कहा, नौज ऐसा दिल, यह भी कोई दिल है कि घर में चाहे आग लग जाए, दुनिया में कितना ही उपवास रहो, लेकिन आदमी अपने राग रंग में मस्त है। वह दिल है कि पत्थर। गृहिणी हम कहलाती हैं, हमारा काम है अपनी गृहिणी में मद रहना, आमोद प्रमोद के दिन में काटना हमारा काम नहीं है। लोक लाज भी तो कोई चीज़ होती है। महिलाओं के इस निर्दय व्यंग पर लज्जित होकर जगेश्वरी का माथा झुक गया। आहत को तड़पाना उनका उद्देश्य था और चोट जो है सीधा जगेश्वरी के दिल पे लगी। हृदयनाथ उन पुरुषों में ना थे जो प्रत्येक अवसर पर अपनी आत्मिक स्वतंत्रता का स्वभाव करते, हर धर्मी को आत्म स्वतंत्रता के नाम से छिपाते रहते। फिर वह जगेश्वरी की बात सुनकर के बोले, तो अब क्या करना चाहिए, तुम ही उपाय बताओ। हृदयनाथ के पड़ोसी ने जो आक्षेप किया था वह सर्वथा उचित था। कैलाश कुमारी के स्वभाव में मुझे एक विचित्र अंतर दिखाई दे रहा है, यह मुझे भी विदित हो रहा था। तो उनका कथन सत्य है कि विधवाओं के लिए इतना आमोद प्रमोद वर्जित है, लेकिन कैलाशी को तो इन खेल तमाशों की आदत हो गई है, वह इसके बिना एक दिन भी नहीं रह सकती। पर अब उसकी मनोवृत्तियों को बदलना होगा। हृदयनाथ ने हृदयनाथ ने कहा। शनैः शनैः यह विलासोन्माद शांत होने लगा, वासना का तिरस्कार किया जाने लगा। पंडित जी संध्या समय ग्रामोफोन न बजाकर कोई धर्म ग्रंथ पढ़ते। संयम और उपासना में माँ बेटी रत रहने लगी। कैलाशी को गुरुजी ने दीक्षा दी। मोहल्ले और बिरादरी की स्त्रियां ही उत्सव मनाया गया। माँ बेटी अब किश्ती पर सैर करने के लिए गंगा ना जाती, बल्कि स्नान करने के लिए मंदिरों में नित्य जाती। दोनों एकादशी का निर्जल व्रत करने लगी। कैलाशी को गुरुजी की नित्य संध्या समय धर्मोपदेश देते। कुछ दिनों तक तो कैलाशी को यह विचार परिवर्तन बहुत कष्टजनक मालूम हुआ, परंतु थोड़े ही दिनों में उसे धर्म से रुचि हो गई। अब उसे अपनी अवस्था का ज्ञान होने लगा। पति का यथार्थ आशय भी समझ आने लगा। पति ही स्त्री का सच्चा मित्र है, सच्चा पथ प्रदर्शक और सहायक है। पति विहीन होना किसी घोर पाप का प्रायश्चित है। जरूर मैंने पूर्व जन्म में कोई अकर्म किया होगा। पतिदेव जीवित होते तो मैं फिर इस माया में फंस जाती, प्रायश्चित का अवसर कहाँ मिलता। गुरुजी का वचन सत्य है कि परमात्मा ने तुम्हें पूर्व कर्मों के लिए प्रायश्चित का यह अवसर दिया है। वैधव्य यातना नहीं, जीवोद्धार का साधन है। तुम्हें उद्धार त्याग, विराग, भक्ति और उपासना से ही होगा यह। अब तुम्हें सब कुछ का त्याग करना पड़ेगा। कुछ ही दिनों के बाद उसकी धार्मिक वृत्ति इतनी प्रबल हो गई कि अन्य प्राणियों से वह पृथक रहने लगी। किसी को न छूती, महरियों से दूर रहती, सहेलियों से गले तक न मिलती।
दिन में दो दो तीन तीन बार स्नान करती और सदैव कोई ना कोई धर्मग्रंथ पढ़ा करती। साधु महात्माओं की सेवा सत्कार से उसे आत्मिक सुख प्राप्त होता। अगर किसी महात्मा के आने की खबर मिल जाती तो वह उनके दर्शन को जरूर सुनने जाती। और यहाँ तक कि तीन वर्षों में ही उसने संन्यास ग्रहण करने का निश्चय कर लिया। माँ बाप ने जब यह सुना तो उन्होंने अपना सर ही पीट लिया। बेटी, अभी तुम्हारी उम्र ही क्या है तो जो तुम ऐसी बातें सोचती हो। कैलाश कुमारी ने कहा, माया मोह जितनी जल्दी निवृत्त हो जाए उतना ही अच्छा। क्या अपने घर में रहकर माया मोह से मुक्त नहीं हो सकते हैं? कितनी बदनामी होगी हमारी। भगवान को अपने चरणों पर अर्पण कर चुकी हूँ, अब मुझे बदनामी की चिंता नहीं है पापा। बेटी, तुम्हें ना हो पर हमें तो है। तुमने जो संन्यास ले लिया है वह किस आधार पर हम जिएंगे? परमात्मा ही सबका आधार है, किसी दूसरे की प्राणी का आश्रय लेना आपकी भूल है। दूसरे दिन मोहल्ले वालों तक यह सब कानों में बात पहुंच गई। जब कोई अवस्था असाध्य हो जाती है तो हम उस पर व्यंग करने लगे हैं। यह तो होना ही था, नई बात क्या है, पड़ोसियों ने बोला। लड़कियों को इस स्वच्छंद नहीं करना चाहिए। पहले तो फूले ना समाते थे कि हमारी लड़की कुल का नाम उज्जवल कर रही है, पुराण पढ़ती है, उपनिषद वेदांत का पाठ पढ़ती है। देख लिया क्या फल हुआ, इस उम्र में ही संन्यास लेने जा रही है। पर कई सज्जन हृदयनाथ के पास आए और सूर्य झुकाकर बैठ गए। बोला, डॉक्टर गौड़ का प्रस्ताव आज बहुमत से स्वीकृत हो गया है कि हमारे साधु महात्मा जो हिंदू जाति के स्तंभ है इतने पतित हो गए हैं कि भोली भाली युवतियों को बहकाने में संकोच नहीं करते, तो सर्वनाश होने में क्या रह जाएगा। तब हृदयनाथ बोले, यह विपत्ति तो मेरे सर आ ही पड़ी है, आप लोगों को तो मालूम होगा। हाँ, हम सबको मालूम है, तो इसके लिए कोई रास्ता तो खोजना ही होगा। एक काम कीजिए, यद्यपि मैं इसे अच्छा नहीं समझता, फिर भी यह आपको सलाह दे रहा हूँ कि विधवाओं से अध्यापकों का काम लेना चाहिए। लड़की भी आपके सामने रहेगी और लड़की का भी मन लगा रहेगा और भटकने की भी आपको शंका ना रहेगी। सलाह तो अच्छी है। दूसरे महाशय बोले, मोहल्ले की दस पांच कन्याएं पढ़ने के लिए बुला ली जाएं, उन्हें किताब गुड़िया आदि इनाम मिलता रहे तो वे बड़े शौक से आएंगी, लड़की का मन भी बहल जाएगा। हृदयनाथ बोले, देखना चाहिए, भरसक समझाऊंगा। और ज्यों ही लोग विदा हुए, हृदयनाथ ने कैलाश कुमारी के सामने बोला, कैलाशी को संन्यास के उच्च पद के सामने अध्यापिका का बनना अपमानजनक जान पड़ता था। कहाँ वह महात्माओं का सत्संग कर पर्वतों की गुफा, Mansarover और कैलाश की शुभ्र छटा जाने के लिए तैयार हो रही थी, और कहाँ छोटी छोटी कन्याओं को पढ़ाना। सेवा व्रतधारी अपने को परमार्थ की वेदी पर बलि दे देता है, यह गौरव ज़्यादा था।
यहाँ तक कि धीरे धीरे कैलाशी के विचारों में भी परिवर्तन आने लगा। पंडित जी ने क्या किया कि मोहल्ले वालों की लड़कियों को एकत्र किया, पाठशाला का जन्म हो गया। नाना प्रकार के चित्र और खिलौने मंगवाए। पंडित जी स्वयं कैलाश कुमारी के साथ लड़कियों को पढ़ाते। कन्याएं शौक से आती, उन्हें यहाँ पढ़ाई खेल मालूम होती और थोड़े ही दिन में पाठशाला चल पड़ी और उसके नाम की धूम हो गई और कई मोहल्ले की कन्याएं भी अब आने लगी। किंतु कैलाश कुमारी की सेवा प्रवृत्ति दिनों दिन तीव्र होने लगी। दिन भर लड़कियों के लिए रहती, कभी पढ़ाती, कभी उनके साथ खेलती, कभी सीना पिरोना सिखाती। पाठशाला ने एक परिवार का रूप ले लिया था। अगर कोई लड़की बीमार हो जाती तो वह तुरंत उसके घर जाती, उसकी सेवा करती। पाठशाला को खुले हुए अभी एक साल भी ना हुआ था कि एक लड़की जिससे कैलाश कुमारी को बहुत प्रेम था, उसे चेचक निकल आई। कैलाशी उसे देखने गई। माँ बाप ने बहुत मना किया, बोली तुरंत लौट आऊंगी, पर लड़की की हालत इतनी खराब थी कि कहाँ रोते रोते तालू सूख गया और कैलाशी को देखते ही मानो उसके सारे कष्ट भाग गए। वह एक घंटे तक कैलाशी रही, लड़की बराबर उससे बात करती रही और ज्यों ही कैलाशी उठती तो वह फूट फूट करके रोने लगती। हृदयनाथ ने उसे बुलाने के लिए बार बार आदमी भेजे, पर किंतु लड़की ऐसी थी कि वह कैलाशी को छोड़ती ही नहीं थी, क्योंकि उसकी माता विमाता थी और कैलाशी को उसके ममत्व पर विश्वास न होता था। इस प्रकार तीन दिन तक कैलाशी वहीं बैठी रही। चौथे दिन लड़की की हालत कुछ संभलती हुई मालूम हुई, तब वह अपने घर आई। अब मगर अभी स्नान भी न करने पाई थी कि आदमी पहुंचा, जल्दी चलिए, लड़की रो रो कर जान दे देगी। कैलाश कुमारी बोली कि दादा आप झुंझलाइए मत, मैं अभी बेचारी को देख करके आती हूँ। हृदयनाथ बोले, कह दो ना अस्पताल से कोई नर्स बुलवा लें, तो यहाँ पे कन्याएं कैसे पढ़ेंगी। हृदयनाथ ये कैलाशी बोली, आप चिंता मत कीजिए, मैं तुरंत आ जाऊंगी, अभी तो उसके दाने मुरझाने लगे हैं, पर यह तो छूत की बीमारी होती है। कैलाशी हंसकर बोली, मर जाऊंगी तो आपके सिर से एक विपत्ति टल जाएगी। यह कहकर उसने उधर की राह ली। भोजन की थाली भी परसी रह गई। तब हृदयनाथ ने जगेश्वरी से कहा, जान पड़ता है पाठशाला भी मुझे बंद करनी पड़ेगी। बिना मांझी नाव पार लगाना कठिन होता है, जिधर हवा पाती है उधर ही बह जाती है। जागेश्वरी ने कहा, जो रास्ता निकलता है वही कुछ दिनों बाद दलदल में फंसा देता है। अब फिर बदनामी के आसामान नज़र आ रहे हैं। लोग कहेंगे दूसरी को यहाँ लड़की जाती है और कई कई दिनों तक पड़ी रहती है। क्या करूं, कुछ समझ में नहीं आता। कैलाश कुमारी फिर दो दिन के बाद लौटी तो हृदयनाथ ने पाठशाला बंद कर देने की सम, समस्या उसके सामने रखी। कैलाशी ने तीव्र स्वर में कहा, अगर आपको बदनामी का इतना भय है तो मुझे विष दे दीजिए, इसके सिवा बदनामी से बचने का और कोई उपाय नहीं है। बेटी, संसार से में रहकर तो हमें संसार से विरक्ति नहीं कर सकते ना। मुझे कुछ मालूम नहीं कि संसार मुझसे क्या चाहता है। अब मुझ में जीव है, चेतना है, तो मैं जड़ बनकर के क्यों रहूं? क्यों मैं अपने आप को अभागिनी दुखिया समझूं और एक रोटी खाकर पड़ी रहूं? संसार मुझे जाए जैसा समझे, मैं अपने को अभागिनी नहीं समझती। मैं अपनी आत्मरक्षा आप कर सकती हूँ। यह कहकर कैलाश कुमारी वहां से चली गई।
इधर कुछ दिनों से उसे अपनी बेकसी का यथार्थ ज्ञान होने लगा था कि स्त्री पुरुष की अधीन है। मानो स्त्री को विधाता ने इसलिए बनाया है कि वह पुरुष के अधीन रहे। पाठशाला तो खैर दूसरे दिन ही बंद हो गई, किंतु उसी दिन से कैलाश कुमारी को पुरुषों से जलन होने लगी। जिस सुख भोग से प्रारब्ध वह हमें वंचित कर देता है, उससे हम द्वेष हो जाता है। गरीब आदमी इसलिए तो अमीरों से जलता है क्योंकि वह धन की निंदा करता है। कैलासी बार बार झुंझलाती कि स्त्री क्यों पुरुष पर इतनी अवलंबित रहे, पुरुष क्यों स्त्री के भाग्य का विधायक है, स्त्री क्यों नित्य पुरुषों के आश्रय चाहे मुंह ताके। इसलिए ना क्योंकि स्त्रियों में अभिमान नहीं है, आत्मसम्मान नहीं है, यह सब ढोंग है। एक दिन उसने अपने बाल गूंथे, जूड़े में गुलाब का फूल लगा लिया। माँ ने देखा तो होठों से जीभ जब दबा ली। मेहरियों ने छाती पर हाथ रख लिए। इसी तरह एक दिन उसने रंगीन रेशमी साड़ी पहन ली। इस पर तो पड़ोसियों ने बहुत आलोचनाएं की। एक दिन उसने एकादशी का व्रत भी रखना छोड़ दिया, जो पिछले आठ वर्षों से रखती आई थी। कंघी और आईने को अब वह त्याज्य न समझती थी। नित्य प्रति साहलक के दिन में जब बारातें निकलती तो प्रत्येक स्त्री अपनी अपनी अटारियों पर खड़ी होकर देखती, किंतु कैलासी एक भी दिन भूलकर उन जुलूसों को ना देखती थी। उसे बाराती भोली भाली कन्याओं के शिकारी लगते थे। इस प्रकार तीज का व्रत आया, घरों में सफाइयाँ होने लगी, रमणियाँ इस व्रत को रखने की तैयारियां करने लगी। जोगेश्वरी ने भी व्रत का सामान किया, नई नई साड़ियाँ मंगवाई। कैलाश कुमारी की ससुराल से भी इस अवसर पर कपड़े, मिठाइयाँ और खिलौने आया करते थे। अब की भी आए। यह विवाहिता स्त्रियों का व्रत है, इसका फल है पति का कल्याण। विधवाएं भी आदि में इस व्रत का यथोचित रीति से पालन करती हैं। पति से उनका संबंध शारीरिक नहीं वरन आध्यात्मिक होता है। उसका हम जीवन के साथ अंत नहीं होता, अंतकाल तक जीवित रहता है। कैलाश कुमारी अब तक यह व्रत रखती आई थी। अब कि उसने निश्चय किया कि मैं व्रत ना रखूंगी। माँ ने सुना तो माथा ठोक लिया, बोली, बेटी यह व्रत रखना तो तुम्हारा धर्म है। कैलाश कुमारी बोली, पुरुष का भी तो धर्म है कि वह स्त्रियों के लिए व्रत रखे, पर मर्दों में तो ऐसी कोई प्रथा नहीं है। इसलिए ना कि पुरुष को स्त्रियों की जान उतनी प्यारी नहीं होती, पर स्त्रियां पुरुषों की कैसे बराबरी कर सकती हैं बेटी? मैं इसे अपना धर्म नहीं समझती, मेरे लिए आत्म की रक्षा के सिवा और कोई धर्म नहीं है। बेटी गजब हो जाएगा, दुनिया क्या कहेगी? फिर वही दुनिया, अपनी आत्मा के सिवा मुझे किसी का भय नहीं है। हृदयनाथ ने जब यह बातें सुनी तो चिंता सागर में डूब गए। इन बातों का क्या आशय? क्या आत्मसम्मान का भाव जागृत हुआ या नैराश्य की क्रूर क्रीड़ा है? धनहीन प्राणी का जब कष्ट निवारण का कोई उपाय नहीं रह जाता, वह लज्जा को त्याग देता है। निसंदेह नैराश्य ने ही यह भीषण रूप धारण किया है। मनुष्य लोक लाज और उपहास की ओर से उदासीन हो जाता है, नैतिक बंधन टूट जाते हैं। यह नैराश्य की अंतिम अवस्था होती है। हृदयनाथ इन्हीं विचारों में मग्न जागेश्वरी से कहा, अब क्या करना होगा? अब क्या बताऊं, कोई उपाय है? बस एक ही उपाय है, पर मैं उसे अब जबान पर नहीं ला सकता।